शुभ प्रभात प्यारे बच्चों। EVS में हम पाठ चौदह रहे साथ साथ में पेज नंबर 111 पर आए हैं। यहाँ पर ऊपर वाले प्रश्नोत्तर हम कर चुके हैं, उसके बाद पढ़ते हैं। मधुमक्खी की तरह और भी कई जानवर झुंड में रहते हैं। मेहनती चींटियाँ। हम आकार में छोटी ज़रूर हैं, पर हमारा परिवार बहुत बड़ा है। हम मीठी तली हुई चीज़ों और अनाज को झट से सूंघ लेती हैं। हम एक खास महक के ज़रिए एक दूसरे को संदेश पहुंचाती हैं। फिर कतार बनाकर दल बल के साथ वहाँ पहुँच जाती हैं। हमारे समूह में मजदूर, नर सिपाही, रानी और नर चींटियाँ होती हैं। हम ज़मीन की दरारों में या पेड़ों की खोखली जड़ों में रहती हैं। बरसात का अनुमान होते ही हम अपने अंडों को सुरक्षित स्थान पर ले जाती हैं। तो यहाँ पर चींटियों ने अपने बारे में बताया है कि वो भले ही आकार में छोटियाँ हों, लेकिन छोटी हों, लेकिन उनका परिवार बहुत बड़ा है। मीठी तली हुई चीज़ों और अनाज के पास वो झट से पहुँच जाती हैं और ये एक खास महक के ज़रिए एक दूसरे को संदेश पहुंचाती हैं। इनके परिवार में मजदूर, नर सिपाही और रानी और नर चींटियाँ होती हैं। ये कहाँ कहाँ रहती हैं? ज़मीन की दरारों में और पेड़ों की खोखली जड़ों में। और बरसात का अनुमान होते ही ये अंडे एक स्थान से दूसरे सुरक्षित स्थान पर ले जाती हैं और उसके बाद सोचो और लिखो। ये देखिए यहाँ पर, क्या तुम्हारे घर में भी सब मिलकर काम करते हैं? यदि हाँ तो कैसे? तो आप ये बताइए कि आपके घर में सब मिल बांट कर काम करते हैं या नहीं? अगर करते हैं तो आप लिखिए यहाँ पर हाँ, हम सब घर के कामों को मिल बांट कर करते हैं। और जब घर की सफाई करनी होती है तो पिताजी छतों के जाले उतार देते हैं, मम्मी और दीदी खिड़कियाँ, दरवाजे, अन्य सामान से जो धूल जम जाती है वो मिट्टी पोंछ कर झाड़ू पोछा लगा देती हैं, पिताजी पानी भर कर पकड़ा देते हैं और मैं भी कुछ काम करवा देता हूँ, बर्तन इकट्ठे कर देता हूँ और साफ सफाई में मदद करता हूँ, पेड़ पौधों में पानी दे देता हूँ। इस तरह के आप यहाँ पर काम बता सकते हैं। फिर है अगला प्रश्न है, चींटियाँ एक कतार में क्यों चलती होंगी?
क्योंकि जैसा कि हमने पढ़ा है, चींटियाँ चलते समय अपने पीछे रसायन छोड़ती रहती हैं। अन्य चींटियाँ उसे सूंघ कर कतार में चलती रहती हैं। चींटियों का घर कहाँ होता है? कहाँ कहाँ बताया? जमीन की दरारों में और पेड़ों की खोखली जड़ों में। चींटियों के जीवन से हम क्या सीख सकते हैं? हमें मिलजुल कर रहना चाहिए, सभी कार्य भी मिलकर करने चाहिए। हमें बुरे दिनों के लिए पहले ही प्रबंध कर लेना चाहिए। ये बात हमने कहाँ से सीखी? वो बताती है ना कि जब भी बारिश का अनुमान होता है तो अपने अंडे सुरक्षित सुरक्षित स्थान पर ले जाती हैं। तो यानी कि वो अपने बुरे समय के लिए तैयार रहती हैं। इसीलिए हमें भी हमेशा तैयार रहना चाहिए और इसका प्रबंध पहले ही कर लेना चाहिए। और आगे है एक मज़ेदार सी एक्टिविटी, चलिए इसको करते हैं। चींटियों को रास्ता दिखाकर भोजन तक पहुंचाओ। यहाँ पर देखिए एक साइड चींटी है और एक साइड खाना है, तो इनको यहाँ खाने तक जाना है। तो चलिए कोशिश करते हैं। चींटियाँ यहाँ से चलेंगी, यहाँ से जाते हुए ऐसे ऐसे इस तरह से यहाँ से, और ये पहुँच गई खाने के पास। तो ये तो मैंने चींटियों को खाने तक पहुँचा दिया है, लेकिन क्या आप दूसरे रास्ते से भी चींटियों को उनके खाने तक पहुँचा सकते हो? मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएंगे।